जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं Mohammad Jahangir, professional consultancy and training से। आज का जो हमारा टॉपिक है इंफॉर्मेशन के लिए वो है Canadian immigration, Canada की immigration हासिल करना और परमानेंट रेजिडेंट ऑफ Canada, कि आप Canada के मुस्तकिल रिहायशी कैसे बन सकते हैं। अच्छा, इस टॉपिक को डिस्कस करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि Professional Consultancy and Training Canada के किसी भी वीज़े को नहीं देखती, नहीं प्रोसेस करती अभी तक। इंशाल्लाह हम इस पे काम कर रहे हैं, जैसे ही हमारी इस पे ग्रिप हो जाएगी तो इंशाल्लाह हम इसके केसेस भी प्रोसेस किया करेंगे। आज की जो हमारा टॉपिक है वो सिर्फ इंफॉर्मेशन है, अपने क्लाइंट्स को हम इंफॉर्मेशन दे सकें कि Canada की जो immigration है उसमें कौन कौन से मराइल हैं, कौन कौन सा प्रोसेस है, वो सारी चीज़ें आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको इन सारी चीज़ों का इल्म है, नॉलेज है, तो ये सारा प्रोसेस आप ख़ुद भी कर सकते हैं। क्योंकि मेरा ताल्लुक एजुकेशन से है और मेरे ज़्यादातर जो मेरे क्लाइंट्स हैं वो क्या मैं तालीम याफ्ता हैं, स्टूडेंट्स हैं मेरे, और उसके अलावा भी जितने क्लाइंट्स हैं वो एजुकेशन फील्ड से ज़्यादा मेरे पास क्लाइंट्स हैं। तो मेरा मकसद ये होता है कि अपनी वीडियो के थ्रू या अपने एक्सपीरियंस के थ्रू अपने क्लाइंट्स को, अपने स्टूडेंट्स को इंफॉर्मेशन दूँ और वो सारा काम खुद से कर लें। कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, ईजीली तरीके से कर सकते हैं, कोई इसमें मुश्किल नहीं है, कोई परेशानी है। और इंशाल्लाह आज का जो टॉपिक है इंपॉर्टेंट भी है, इस पर क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा थे मेरे पास, तो एटलीस्ट इंफॉर्मेशन तो आपके साथ शेयर की जा सकती है कि पूरा एक प्रोसेस है, क्या ख़र्चा कितना आता है, टाइम कितना लगता है। तो इंशाल्लाह आज के आ, हम इसमें डिटेल में डिस्कशन करते हैं इस टॉपिक के ऊपर। और I am sure कि जब आज की वीडियो सुनने के बाद, देखने के बाद आपको इतना नॉलेज हो जाएगा कि आप अपना प्रोसेस, अपना केस खुद से प्रोसेस कर सकें, या फिर अगर आप किसी कंसल्टेंट के थ्रू भी अपना केस प्रोसेस कराते हैं, आपको इल्म हो, नॉलेज हो कि करना क्या है, स्टेप्स कौन कौन से हैं, क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, सारी चीज़ें इंशाल्लाह आपके नॉलेज में होंगी। चाहिए आइए आप इसको स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, immigration लेने के लिए Canada की तीन चार चीज़ें चाहिए होती हैं आपको। नंबर वन, आपकी एज, कितनी आपकी उम्र है। उम्र के पॉइंट्स होते हैं कि आप यंग एज में जा रहे हैं, थर्टी फाइव की लिमिट है मेरा ख्याल है, थर्टी फाइव या फोर्टी ईयर्स की, कि उसमें उसकी बेसिस के ऊपर आपके कितनी एज के आपको पॉइंट्स मिलते हैं। अगर आपकी एज उससे ज़्यादा है तो आपके पॉइंट्स कम होते हैं, अगर आप उस एज में लाई करते हैं तो आपके एज के पॉइंट्स होते हैं। उसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपकी एजुकेशन, आपने एफए किया हुआ है, आपने बैचलर किया हुआ है, आपने मास्टर किया हुआ है, इवन कि पीएचडी जिसने की हुई है उसके सबसे ज़्यादा पॉइंट्स होते हैं पीएचडी के, एजुकेशन के पॉइंट्स होते हैं आपके। तीसरी चीज़ है आपका पास वर्क एक्सपीरियंस। आप जिस भी फील्ड में हैं या जिस फील्ड में आप इमिग्रेट करना चाह रहे हैं, माइग्रेट करके जाना चाह रहे हैं उस कंट्री में, आप में आपके पास उस फील्ड का एक्सपीरियंस होना चाहिए। कम से कम एक साल का एक्सपीरियंस जो काउंट होता है, जिसकी बेसिस पे आपको पॉइंट रिवार्ड किए जाते हैं। और जो नॉर्मल है वो आपके पास तीन साल का, पाँच साल का या मैक्सिमम एक्सपीरियंस, जितना एक्सपीरियंस ज़्यादा होगा उतने ही आपके पॉइंट्स ज़्यादा होंगे। और इसमें चौथी चीज़ है जो कि सबसे इम्पोर्टेंट है, मैंने पिछली वीडियो में भी जो स्टूडेंट वीज़ा वाली वीडियो में थी उस पर भी फोकस किया था कि इंग्लिश में महारत होना। जब आप इंग्लिश इंग्लिश कंट्री में वीज़ा लेते हैं या माइग्रेट करते हैं तो फिर आपके पास इंग्लिश के स्किल्स होनी चाहिए, यानी आइल्स का स्कोर होना चाहिए। जितना अच्छा आपका आइल्स का स्कोर होगा, स्टूडेंट वीज़े के लिए भी मैंने यही कहा था कि जितना अच्छे आइल्स का स्कोर होगा उतनी ही ज़्यादा ऑप्शन होंगी यूनिवर्सिटी की आपके पास, ठीक है। यहाँ पे भी यही है, जितने अच्छे आपका स्कोर होगा इंग्लिश में उतने ही आपके पॉइंट्स अच्छे होंगे आपकी इमिग्रेशन के प्रोसेस में, क्योंकि सारा Point-based system है इमिग्रेशन का। तो ये चार पांच चीज़ें हैं जो कि आपको देखनी पड़ती हैं जिनकी बेसिस पे आपके पॉइंट्स कैलकुलेट होते हैं। अच्छा, इसके बाद आपका खर्चा कितना आता है? अगर आप खुद से ये प्रोसेस करना चाहें टोटल खर्चा पाँच से छः लाख आता है, five to six lakh Pakistani rupees. अच्छा, रेट की वजह से कमी बेशी हो सकती है, बाकी रफली खर्चा इतना ही आ सकता है, आप इसको प्लस माइनस थोड़ा बहुत कर लें। अच्छा, जिस प्रोग्राम के लिए आप अप्लाई करते हैं उसको कहते हैं एक्सप्रेस एंट्री ई ई प्रोग्राम या स्किल्ड फेडरल स्किल्ड प्रोग्राम, ठीक है। तो ये आप इसके लिए अप्लाई करते हैं और इसके इसका जितनी भी मैं आपको बता रहा हूँ फेडरल स्किल्ड प्रोग्राम या एक्सप्रेस एंट्री, इसके लिंक्स हैं, मैं अपनी वीडियो के एंड में सारे लिंक्स आपके साथ शेयर कर लूँगा ताकि आपके लिए आसानी हो। सबसे पहले हम एजुकेशन को देखते हैं कि आपके पास जो एजुकेशन है वो canada में जो एजुकेशन है उसका इक्विवेलेंस, जिसे हम कहते हैं इक्विवेलेंस ली जाती है कि canada में आपकी एजुकेशन, पाकिस्तान में जो आपने एजुकेशन ली है या किसी और कंट्री में जो आपने एजुकेशन ली है वो canada में किस एजुकेशन के बराबर है, इक्विवेलेंसी जिसे आप कहते हैं। इक्विवेलेंसी के लिए एक सबसे बेस्ट इदारा है, वैसे तो बहुत सारे इदारे जो काम करते हैं, W E S world education services वाले, आप उनके थ्रू अपना अपने डॉक्यूमेंट्स उनको भेजें, वो आपके डॉक्यूमेंट्स की इक्विवेलेंस करके भेजेंगे। उसकी फ़ीस है गालिबन कोई चालीस पैंतालीस पचास हज़ार रुपये लगते हैं आपके टोटल प्रोसेस पे। कुछ डॉक्यूमेंट्स आप खुद भेजते हैं, कुछ डॉक्यूमेंट्स आपकी यूनिवर्सिटी के थ्रू वहाँ पे भेजे जाते हैं। तो उस एक दफ़ा आपके पास equivalence, once you get equivalence, आपका एक प्रोसेस आपके हाथ में आ गया। अब उसके बाद अब डब्ल्यू एस की आ, मैं लिंक आपसे शेयर कर लूँगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। फिर आपने क्या करना है, आइल्स का स्कोर आपके हाथ में होना चाहिए। आप इंग्लिश के आइल्स टेस्ट की तैयारी करें अच्छी सी और अच्छा परफॉर्म करके अच्छे रिजल्ट्स लें ताकि आपका स्कोर अच्छा आए। और जब आपका स्कोर अच्छा आएगा तो फिर आप जो है ना क्या मैं उसी Point-based system पे आपके क्या में आप उसमें इंटर हो जाएंगे आपके पास। और आइल्स की फ़ीस भी गालिबन पैंतालीस पचास हज़ार चल रही है आजकल पाकिस्तान में। लिंक शेयर कर लेंगे, आप ब्रिटिश काउंसिल से करवा सकते हैं, ठीक हो गया। उसका लिंक मैं दे दूंगा, आप क्लिक कर लें ताकि आपके लिए आसानी हो जाए। <clears throat> उसके बाद चौथी चीज़ आपके पास लेटर होना चाहिए कि आपके पास जो वर्क एक्सपीरियंस है आपका वो कितना है, ठीक हो गया। वर्क एक्सपीरियंस बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आपके पास होना चाहिए, उसका प्रूफ, ठीक हो गया। जब वर्क एक्सपीरियंस आपके पास होगा तो नेक्स्ट फिर आपने क्या करना है, पुलिस करेक्टर सर्टिफिकेट आपको चाहिए होगा। पुलिस करेक्टर सर्टिफिकेट आपको मिल जाता है क्या मैं पाकिस्तान से, सीपीओ ऑफिस से मिल जाता है, ठीक है। मैं गालिबन इसकी पाँच सौ रुपया फ़ीस है या कोई फ़ीस नहीं है, पाँच सौ रुपया लगते हैं, तो बहरहाल वो आपको वहाँ से मिल जाएगा। उसकी वैलिडिटी मेरे ख्याल है सिक्स मंथ की होती है। जब आप अप्लाई करते हैं तो वो पुलिस करेक्टर सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, वो पर्टिकुलर canada के लिए बना के देंगे आपको, वो आपके पास होना चाहिए। जब आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स मौजूद हों तो फिर आप क्या करते हैं, आप क्या में एक्सप्रेस एंट्री के लिए अप्लाई करते हैं, ठीक हो गया। अब एक्सप्रेस एंट्री के लिए जब आप अप्लाई करते हैं वो सारे पॉइंट्स आप कैलकुलेट कर सकते हैं, उसका भी लिंक मैं दे दूंगा कि किस वेबसाइट पे जाके कहाँ से आप अपने पॉइंट्स चेक कर सकते हैं, स्कोरिंग आप ताकि अपने स्कोर्स देख लें कितने आपके स्कोर्स हैं, ठीक हो गया। उसकी बेसिस पे आपने अप्लाई कर दिया। जब आपने अप्लाई किया तो उसके बाद वो क्या करते हैं, canada वाले जिनका ये प्रोग्राम है immigration का, वो क्या करते हैं, वो कुरानदाजी करते हैं। हर दो महीने बाद, तीन महीने बाद, चार महीने बाद उनकी कुरानदाजी होती है और वो कुरानदाजी में कुछ हज़ार लोगों को सिलेक्ट करते हैं। वो डिपेंड करता है one thousand, three thousand, five thousand people को, लोगों को वो सिलेक्शन देते हैं। अब ये सिलेक्शन किस बेसिस पे होती है, ये सिलेक्शन उन्हीं पॉइंट्स बेसिस पे होती है जो मैंने आपको चार पांच पॉइंट्स बताए, आपकी एज के पॉइंट्स, आपकी एजुकेशन के पॉइंट, आपके एक्सपीरियंस, ठीक है, के पॉइंट्स और आपके इंग्लिश में महारत यानी आइल्स के पॉइंट। ये मेजर पॉइंट्स हैं जो कि आपके काउंट होते हैं किसी भी immigration जो canada की है उसके अमल में। जितने अच्छे पॉइंट्स होंगे, अच्छा ये स्कोर भी आप चेक कर सकते हैं कि करंट स्कोर क्या कर रहा है। जिसके स्कोर ज़्यादा अच्छे होंगे, let's suppose उन्होंने अनाउंस की हैं एक हज़ार immigration वो देंगे, ठीक हो गया। अब एक हज़ार लोग, अब एप्लीकेशन तो बहुत ज़्यादा लोगों की होंगी, किन को वो सिलेक्ट करेंगे, जिनके स्कोर पहले टॉप वन थाउजेंड में आएंगे, ठीक है, उनको वो ईमेल कर देंगे कि हाँ जी हमने आपको immigration की एंट्री के लिए सिलेक्ट कर लिया है, तो अब आप जो है ना हमारे इस प्रोग्राम के लिए एप्लीकेशन दे सकते हैं। वो एप्लीकेशन सारी आपने ऑनलाइन देनी है, ठीक हो गया। उसका लिंक भी मैं आपसे शेयर कर लूँगा, ठीक हो गया, कि आप ऑनलाइन स्कोर चेक भी कर सकते हैं, और ऑनलाइन आप अप्लाई करेंगे, ठीक हो गया। अच्छा, फिर आपको एक मरहले में जाके आपको अपना मेडिकल एग्जामिनेशन भी चाहिए होता है। मेडिकल मेडिकल एग्जामिनेशन पाकिस्तान में हो जाता है, आईओएम वाले करते हैं। आईओएम का लिंक भी मैं आपसे दे दूंगा कि उसका क्या क्राइटेरिया है, क्या उनकी requirements हैं, अपॉइंटमेंट लेनी है, वो आपका मेडिकल एग्जामिनेशन आपका हो जाएगा। फिर उसके बाद जब आप ऑनलाइन एप्लीकेशन देंगे पीआर परमानेंट रेजिडेंस के लिए या immigration के लिए फ़ाइल करेंगे, तो वो फिर आपकी एप्लीकेशन सेलेक्ट होगी उन Point-based system के ऊपर, ठीक हो गया। और फिर आप इस तरह एक प्रोग्राम में शामिल हो जाएंगे ऑनलाइन immigration के पॉइंट में। एक दफ़ा आपका नाम नहीं आएगा, वो हर दफ़ा आपको जो हर महीने दो चार महीने बाद उनकी ड्रॉ होता है, बेसिकली कुरा अंदाजी जिसे कहते हैं, ड्रॉ में वो एप्लीकेशन सेलेक्ट करते हैं, वन थाउजेंड टू थाउजेंड नंबर्स वो एलोकेट करते हैं और Point-based system पे, हाँ जी इस दफ़ा का ये पॉइंट स्कोर है, इस पे इतने लोगों को लिया गया, वो उनको ईमेल करते हैं, उसके थ्रू आप लीगली उस प्रोसेस में चले जाते हैं। और ये तकरीबन जो गालबन टाइम लगता है ये कोई छः से आठ महीने का टाइम है total total six to eight months आपके लगते हैं, या मैक्सिमम नौ दस महीने लग जाएंगे इस पूरे प्रोसेस में, ठीक हो गया। और इस प्रोसेस में वो आपको फिर जवाब दे, जब वो आपकी पूरी प्रोफाइल उनके पास डॉक्यूमेंटेशन चली जाती है, ऑनलाइन फॉर्म चला जाता है, पॉइंट सारा उनके पास, तो उसके बाद वो immigration के लिए जो ये canada की गवर्नमेंट है जो इस को देखती है immigration को, वो उन सारे डॉक्यूमेंट्स को देखते हुए वेरीफाई करते हैं चीज़ें। जब आप ज़ाहिर बात है ये सारी चीज़ें पहले ही वेरीफाई होके आती हैं, तो वो अपने क्राइटेरिया के मुताबिक उनको देखते हैं, फिर उनके उनको वो पीआर के लिए यानी वीज़ा स्टिकर करके देते हैं, ओके करते हैं, ग्रांट करते हैं, हाँ जी आपकी immigration एक्सेप्ट हो गई है, ठीक हो गया। उसमें भी वो जो तकरीबन जो let's suppose hundred percent है, थर्टी परसेंट लोगों को वो फर्स्ट टू मंथ्स के अंदर अंदर जवाब दे देंगे कि हाँ जी आपका काम हो गया। कुछ लोग हैं जिनके प्रोसेस में डिले हो जाता है, सिक्सटी परसेंट लोगों को विद इन फोर मंथ्स वो जो गवर्नमेंट है वो उनको रिस्पॉन्स दे जाती है। और नाइन्टी परसेंट लोगों की जो एप्लीकेशन जिन्होंने दी होती है वो नाइन्टी परसेंट जो दरखास्तें हैं वो नौ माह के अंदर कंप्लीट हो जाए, यानी आप रफली जहन में रखें नौ दस महीने में आपका ये पूरा प्रोसेस हो जाता है, <clears throat> ठीक हो गया। और इसके बाद जो है ना आप के अगर आपके पासपोर्ट पे मोहर लगेगी यानी स्टैंप लगेगी जिसे कहते हैं वीज़ा लग के, वो वीज़ा एक टाइम तक होता है, वो एंट्री के लिए होता है बेसिकली कि canada में आप एंट्री ले सकें, वो आपके पासपोर्ट पे लगा देंगे, आपके बायोमेट्रिक्स हो जाएंगे, ठीक हो गया। और आपको जो है ना जैसे ही वो आपको इस डेट से पहले आपने ट्रैवल करना है canada में, आप ट्रैवल करके canada में जाएंगे और वहाँ जाके फिर आपको वहाँ का प्रॉपर पीआर यानी जो रेजिडेंसी कार्ड है उनका वो आपको वहाँ पे जाके मिल जाएगा। उसकी मेरा ख्याल है कोई मुद्दत है, आपने तीन साल या पाँच साल आपने canada का शहरी रहना है और उसके बाद फिर वहाँ पे आपको canada की जो नेशनैलिटी है, शहरियत है, वो भी मिल जाएगी उस टाइम लिमिट को पूरा करने के बाद। तो ये तो था पूरा प्रोसेस immigration का step-by-step और जितने सारे मराहल थे सीक्वेंस वाइज मैंने आपको बताए हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये सब समझ आई होगी। मैं इन सब पॉइंट्स के से जो रिलेटेड जो या इतने जो जितने मराहल हैं, जौन जौन सी जगह पे जिस जिस वेबसाइट का या गवर्नमेंट का या अप्लाई करने का या स्कोरिंग का लिंक है, वो मैं आपसे वीडियो के एंड में या आप शेयर कर लूँगा, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। अगर मज़ीद कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी ले सकते हैं, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, स्क्रीन पे आपके पास नंबर मौजूद हैं, आप हमसे कांटेक्ट करें, इंशाल्लाह आपको इंफॉर्मेशन के हवाले से कंप्लीट इंफॉर्मेशन दी जाएगी। इसके अलावा मैं आपको canada के लिए आपको पहले एक बात भी बता चुका हूँ, हमारे दोस्त हैं आतिफ रज़ाक, वो canada में माइग्रेट करके शिफ्ट हो चुके हैं, एक साल हो गया तकरीबन वहाँ पे हैं वो, और वो वहाँ पे canada की मज़ीद इंफॉर्मेशन डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर डिफरेंट फील्ड में जाके वो इंफॉर्मेशन देते हैं। उनका अपना चैनल भी है इन्फो हट के नाम से, आतिफ रज़ाक का नाम से पेज, फेसबुक पेज भी है, आप वहाँ पे जाके उनकी वीडियोस भी देख सकते हैं। उन्होंने भी मज़ीद डिफरेंट स्टूडेंट की लाइफ की, अपॉर्चुनिटीज़ की, ईजी वेज canada में सेटलमेंट के, ग्रोसरी के, हर तरह के, के एक बेसिक नेसेसिटीज़ क्या हैं, कैसे हैं, उन्होंने बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन दी है। वो आपको इन्फो हट के नाम से या आतिफ रज़ाक को आप सर्च करेंगे फेसबुक पे या यूट्यूब चैनल पे, इंशाल्लाह वो वो मैंने उसके एक वीडियो भी बनाई है, आप वहाँ से जाके भी उसका लिंक देख सकते हैं, तो उसको भी चैनल करें। ये वो सब चीज़ें हैं जो कि आपके इंफॉर्मेशन में इजाफ़ा करेंगी और आपके काम को, आपके प्रोसेस को, आपके माइंड को रिलैक्स करेंगी। आप उन इंफॉर्मेशन की बेसिस के ऊपर रिलाई करते हुए अपना प्रोसेस करेंगे और इंशाल्लाह उससे आपका काम हो जाएगा। इंशाल्लाह आप भी प्रोसेस करें। अगर हमारी हेल्प और सर्विसेज की ज़रूरत है किसी भी तरह की, हम अवेलेबल हैं, नंबर्स आपके पास मौजूद हैं। हमारी वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें आगे से आगे, ताकि लोगों का फ़ायदा हो इस और मैं उम्मीद करता हूँ इसमें आपको, इस वीडियो में आपको बहुत सारा इन्फॉर्मेशन और नॉलेज मिला है जिससे आपका बहुत फ़ायदा होगा। और अगर नहीं हुआ, कोई क्वेश्चन है, क्यूरी आप पूछ सकते हैं, इंशाल्लाह उसका आंसर आपको डिटेल में दिया जाएगा, बताया जाएगा। इंशाल्लाह नई वीडियो में आपके साथ हाजिर होंगे अगले किसी नए टॉपिक के साथ, और वो भी इंशाल्लाह इंफॉर्मेटिव होगा आपके लिए। So keep watching, thank you very much.